पंजाम में दिन प्रती दिन क्रोना का कहर बढ़ रहा है जिसको देखते हुए सरकार की ओर से 1 दिसंबर रात्री 10 बज़े से सुबा 5 बए तक नाइट करफ्यू का एलान किया गया है सरकार के एलान के बाद जिन लोगों के घरों में शादियां रखी हुए थी उनके लिए बहुत बड़ी परिशानी खड़ी हो चुकिये नमश्कार में रागवजन गवस्टोडी में बात करेंगे नाइट कर्फ्यू की वज़ा से शादियों में हो रही दिक्तों की जिहां जिन लोगों ने राद के समय शादियों का प्रोग्रम तै किया था वह नाइट कर्फ्यू के एलान के बाद दिन में शादिय करना चाह रहे मगर पहले सही कहे दिन की बुकिंग थाई कही कई कईयों की इसके चलते एक दिसंबर से 16 दिसंबर तक जिलों में करीब 300 शादियों में से 1500 से अधिक शादियों की तारीक या तो बदल दी गई है या फिर समय में परिवर्टन किया जा रहे जिनके घर में शादि है वह अपने सभी रिष्टोदारों को निमंतरन भेजे जा चुके है सब कुछ फिक्स हो चुका है मगर अब सरकार के नाइट कर्फ यूखे फैसले के करन बहुत बड़ी परिशानी में वस गए है उन्होंने कहा कि वहां होटल संचालक के साथ बात हुई कि रात की जगा प्रोग्रम दिन में दे मगर दिन में होटल पहले से ही बुख हो चुकिया उन्होंने कहा अब है कुछ भी निर्ने नहीं ले पा रहे हैं अब वह क्या करे कुछ समझ में नियाद बेपार पर पड़ेगा इसका से जिहां होटल संचालकु ने कहा कि काफी समय से लोकडाउन के बाद बेपार की स्तिती को समानने दिखी थी लेकिन अब फिर से नाइट कर्फ्यू की घोशना के बाद होटल रेश्टरेंट का काम ठप हो जाएगा जहां विबाज शादी वाले परिवारियों को प्रशानी छेलनी पढ़ रही है वहां हुनोंने कहा कि अब फिर विपारियों की आर्थिक तंगी से बुजरना पड़ेगा जहां ग्रामिन इलाकों में थाना परभारी संभालेंगे कमान जहां आपको बता दे कि क्रोना महमारी के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार की ओर से नाइट करफ्यू की घोशना के बाद सिटी को छे सेक्टर में तो कैंट को दो सेक्टरों में बाढ़कर प्लिस अधिकारियों की तेनाती की गई है इसके अलावा ग्रामीन इलाकों में थाना परभारी को काम कमान दी गई है उन्होंने कहा कि इसके इलावा पुलिस की ओर से लोगों को कुरोना महामारी से बचाव को लेकर जागरू करने के लिए फ्लेक्स लगाएक जाएंगे फिर भी मास्क ना पहने वाले लोगों को एक हजार उपे का चलान किया जाएगा जिन परिवारों को दूसरे जिलों में जाकर शादी करनी है उन्हें जादा परशानी होगी जिले में 1 दिसंबर से 16 दिसंबर तक करीब 300 शादिया होने वाली है जिन में से आदे से जादा रात के समय की फिक्स है अब night curfew की घोशना के बाद लोगों को इनका schedule बदलना होगा जिसके चलते 300 से अधिक शादी या तो दिन के समय होगी या परवार की और से इसकी तारिक बदल दी जाएगी और बहुतों ने शादा बदल भी दी होगी वहीं जो शादियां लोकल होने वाली थी उन्हें कम परशाणी इठानी पड़ेगे तो जिन लोगों को दूसरी जिलो में जाकर शादिया करनी थी उन्हें और अधिक परशां़ी का सामना करना पड़ेगा और बड़ी बात यहाँ पर यह भी है कि जिन लोगों ने खोड़ों की booking कराई हुए थी उनका कहना है कि नाइट के समय में तकरीबन 40-50 booking थी लेकिन जैसे ही सरकार ने नाइट करफी खोशना की तब लोगों ने cancel कर दिया कि लोगों ने सोचा कि दिन के समय में जादा कार को prefer किया और बहुत सारी जो कहें कि कार जा चुके हैं तो WhatsApp जिहां जो आजनीक यूग है तो उसकी जगा WhatsApp की जो मदद ली जारी कि अब कार दो जा चुके है लोगों को बताना है कि भाईया हम रात को नहीं दिन को करें या फिर शादी का समय टाल दिया गया है या फिर जो भी बदलाव है वो WhatsApp की मदद से किये जाएंगे परिबार वालों को बहुत जादा दिक्कत होगी क्योंकि सब कुछ फिक्स है हम बात करें आजकल जो वैडिंग प्लैनर्स है उनको बहुत जादी परशानियों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि जो समान से कर दिया जाता है या बहुत सारी चीज़े लोगों का सरकार से ये कहना है कि अगर आप इस चीज़ के बारे में विचार कर रहे थे तो आपको पहले से ही कहे तो लोगों को स्तर्क कर देना चाहिए था कि आप अभी भी नाइट शादियों का प्लैन ना करें दूर दूर तक क्योंकि करोना जो है वो अपना विक्रार रूप कभी भी ले सकता है और दूसरी लहर ने दस्तक दे दी है दिल्ली की बात करें केरला की बात करें हर्याना की बात करें हमाचर की बात करें तो यहां पर स्पूल भी बंद कर दिये गया है कॉलिजिस बंद कर दे और भी कहें तो शादी में लोग भी कम कर दिये गये यहां पजाब में अभी तक इस चीज का अइलान नहीं हुआ कि यहां पर इतने लोगों की ताधात आएगी, जबकि दिल्ली में कह दिया गया है कि यहां पर बस 50 से ज़ादा लोग आपकी शादी में नहीं आएगे। की खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें आज शामूंगे